हेलो, सो कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको वीडियो के अंदर बताने वाला हूं cruise control के बारे में। cruise control एक ऐसा ऑप्शन दिया गया है गाड़ी के अंदर जिसके थ्रू आप गाड़ी की जो स्पीड है ना उसको कांस्टेंट कर सकते हैं। मतलब अगर आप हाईवे पे जा रहे हैं, 70 की स्पीड पे गाड़ी आपकी चल रही है, उस कंडीशन में आप क्रूज को ऑन कर दीजिए। क्रूज को ऑन करते ही आपकी, आपका जो पैर है ना वो फ्री हो जाएंगे। मतलब अब आपको एसेलरेट करने की आवश्यकता नहीं है, पैर आप हटा लीजिए, गाड़ी जो है वो 70 की ही स्पीड में चलती रहेगी। ये बेसिक वर्क होता है cruise control का। अब बात कर लेते हैं कि cruise control जो है वो काम कैसे, मतलब, अ, कैसे हम यूज कर सकते हैं उसको। तो आपने स्टीयरिंग पे ऑप्शंस दिख जाते हैं, स्टीयरिंग पे कंट्रोल मिल जाते हैं, स्टीयरिंग के नीचे की साइड मतलब साफ लिखा रहता है कि ये क्रूज का ऑप्शन है। वहां पे आपको, अ, कुछ साइंस मिलेंगे, मैं उनका बता देता हूँ। प्लस माइनस मतलब, अ, जो है स्पीड आपकी बढ़ाने के लिए, घटाने के लिए, एक तो ये है। इसके अंदर आपको आर ई एस मतलब रिज्यूम का ऑप्शन और कैंसिल का ऑप्शन, इस तरह के आपको कुछ कंट्रोल्स मिलेंगे। ये सारे कंट्रोल्स जो हैं वो क्रूज से ही रिलेटेड हैं। प्लस माइनस का बता देता हूँ। प्लस माइनस क्या होता है कि जैसे आपने 70 पे गाड़ी आपकी चल रही है, आपने क्रूज दबा दिया, अब आप चाहते हैं कि नहीं 70 पे नहीं, मेरी गाड़ी जो है वो 75 पे कांस्टेंट हो जाए, तो आप उसको प्लस कर दीजिए, आपकी गाड़ी जो है 75 पे कांस्टेंट हो जाएगी। सेम कंडीशन, अ, माइनस के लिए भी काम करती है। अगर आप चाहते हैं कि मेरी गाड़ी 65 पे कांस्टेंट बनी रहे तो वो 65 पे ही चलती जाएगी। तो ये प्लस माइनस का है। सेम कंडीशन रिज्यूम और कैंसिल की मैं बता देता हूँ। अ, जैसे आपने 70 पे गाड़ी आपकी चल रही है, अब क्या हुआ, आपने, अ, कोई कंडीशन से आपने एसेलरेट कर दिया या फिर ब्रेक दबाने का आया, क्लच दबाया, तो उस कंडीशन में क्या होता है, क्रूज बंद हो जाता है। मतलब आपने जैसे क्लच दबाया तो क्रूज जो है वो डीएक्टिवेट हो जाता है। तो अब मान लो आपने डीएक्टिवेट कर दिया, अब आपके कंट्रोल में गाड़ी, उसके बाद में आपने वापस 70 पे करके उसको अगर आप आर ई एस कर देते हैं, दबा देते हैं, तो आपका जो क्रूज है वो कंटिन्यू हो जाएगा। सेम कैंसिल, कैंसिल कब होता है कि अगर आप क्लच नहीं दबा रहे हैं या फिर ब्रेक नहीं दबा रहे हैं, अगर इनमें से कोई सा भी ऑप्शन, क्योंकि ये तीनों ऑप्शन जो है ना आपके डिस्कनेक्ट कर देते हैं, मतलब क्रूज बंद हो जाता है। अगर आप या तो ब्रेक दबा दीजिए बंद हो जाएगा क्रूज, या एक्सेलरेटर दबा दीजिए क्रूज बंद हो जाएगा, या फिर क्लच दबा दीजिए आपका जो क्रूज है वो बंद हो जाएगा। अगर आप इन तीनों से नहीं करना चाहते हैं, बिल्कुल यूज ही नहीं करना चाह रहे हैं क्रूज, तो उसको कैंसिल कर दीजिए। ये सारे ऑप्शन, अ, जो है वो, अ, क्रूज के हैं। अब बात आती है कि भाई, अ, जो adaptive cruise control है या smart cruise control है, ये क्या भला है, तो इनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जो अभी मैंने वर्किंग बताई जिसमें आपको क्या है स्पीड सेट करनी पड़ रही थी, आप मैनुअली सेट कर रहे थे। एडेप्टिव में और स्मार्ट वाले में क्या हो रहा है कि गाड़ी, गाड़ियों के अंदर क्या रेडार सिस्टम भी आने लग गया है। तो क्या होता है, जैसे आप हाईवे पे चल रहे हैं, सेम एग्जांपल 70 की स्पीड पे आप हाईवे पे चल रहे हैं, आपके आगे एक गाड़ी चल रही है, अगर आप नॉर्मल क्रूज यूज करेंगे जो पहले वाला क्रूज है तो उस कंडीशन में तो आपको स्पीड सेट करनी पड़ रही है। बट एडेप्टिव में क्या होता है कि स्पीड आपको सेट नहीं करनी पड़ती, गाड़ी रेडार सिस्टम से के थ्रू पता लगाती है कि भाई आगे गाड़ी कितनी दूरी पे है, उस गाड़ी से सेफ डिस्टेंस बना के चलेगी। मतलब अगर आगे वाली गाड़ी 70 पे चल रही है तो आपकी गाड़ी उससे पीछे चलेगी सेफ डिस्टेंस बनाते हुए।
अगर आगे वाली गाड़ी ने स्लो कर लिया, साठ कर लिया, पचास कर लिया, तो आपकी गाड़ी भी उसी के अकॉर्डिंग स्लो हो जाएगी। मतलब ये एक तरह से क्या है, ऑटोमेटिक है, आपको मैनुअली कुछ करने की जरूरत नहीं है। बट ऐसा नहीं है कि आप ट्रैफिक में इसको ले जाएं और क्रूज चालू कर दें तो वो ट्रैफिक में आपकी हेल्प करेगा, ऐसा नहीं होगा। ये सिर्फ हाईवे पे लॉन्ग जर्नी करने के लिए ही है। बात करें कि cruise control की वर्किंग की, ये कैसे काम करता है, तो पहले के टाइम में तो क्या है, एसिलरेट एसिलेशन जो वाला जो पेडल है वहां पे वो केबल आया करती थी, बट अब क्या है, सारा सेंसर से रिलेटेड होने लग गया है। तो अब क्या है, गाड़ियों के अंदर एक्चुएटर्स आने लग गए हैं। तो ये क्या है, throttle को कंट्रोल करता है, जिसके थ्रू आपका जो आ, कितना आपका उसके अंदर फ्यूल जाएगा, ये सारी चीजें कंट्रोल हो जाती हैं। अब बात करते हैं कि cruise control के क्या फायदे और क्या नुकसान है। पर्सनली अगर मेरी राय लें तो मुझे नुकसान लगता है। क्यों? क्योंकि देखो बॉडी कंफर्ट में आ जाती है। जैसे गाड़ी चल रही है सत्तर की स्पीड पे, मैं फ्री हो गया हूँ, बट आपको भी पता है कि ड्राइव करते समय कितना अलर्ट होना पड़ता है। तो अगर हम अलर्ट नहीं है और हम कंफर्ट में आ जाते हैं, हमारे सेंसर्स कंफर्ट में आ जाते हैं, तो हो सकता है कि कुछ मिस हैपनिंग हो जाए। तो उस कंडीशन में मुझे पसंद नहीं है, बट लोगों को पसंद आता है। काफ़ी अच्छा फीचर फीचर है। क्यों? क्योंकि ये गाड़ी का जो फ्यूल है ना वो इफिशियंट हो जाता है। क्योंकि अगर हम यूज़ करते हैं गाड़ी तो कभी एक्सेलरेशन दबा रहे हैं, कभी ब्रेक दबा रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या है, गाड़ी का फ्यूल बर्न जो है अनइवन तरीके से होता है। बट अगर वहीं आप ये क्रूज यूज करते हैं तो वहां पे एक इवनली जो है फ्यूल बर्न होता है, जिससे आपकी इफिशिएंट इफिशियंसी बढ़ती है, गाड़ी की जो फ्यूल इफिशियंसी वो बढ़ जाती है। सेम कंडीशन आपको कंफर्ट मिलता है, आपकी जो जर्नी है वो बहुत ही अच्छी हो जाती है। सो, काफ़ी बेनिफिट भी है, बट मुझे जो है पर्सनली नुकसान लगता है। बाकी डिपेंड करता है, आप यूज़ करके जरूर देखिएगा। सो, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू सो मच मेरी वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।